दोस्तो आज किस वीडियो मैं आपको दुन्या कुछ खतरनाग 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 यह कुट्टा बहुत स्मार्ट होता है इसलिए इस कुट्टे को जातर पुलिस के साथ ही रखा जाता है इस वज़ा से यह कुट्टा पुलिस या कुट्टे की रूप में जाना जाता है जर्मन सेफ़र्ट को सबसे ज़्यादा अमेरिका के लोग पसंद करते हैं यह कुट्ट प्रतीतना वफादार होता है कि अगर उन्हें जरा से विवनक पड़े कि उनका मालिक डरा हुआ है तो सामने वाले पर जान लेवा हमला कर देता है नमबर टू पीट बूल जान लेने के लिए मसूर पीट बूल दुनिया के सबसे खतरनाक डाग ब्रीड है इनका नाम पीट बूल इसलिए रखा गया था क्योंकि इसे पीट में उतार कर लड़ाई करवाई जाती थी यह पर जाती सिकार और निगरानी दोनों के लिए मसूर है लेकिन इसे पालना इतना असान नहीं है पीट बूल की वज़ास अमेरिका में अब तक 260 लोगों की मौत हो चुकी है इनकी हाइट और ओर ओजन दुसरे के मुकाबले कम है लेकिन फिर भी यह दुनिया के सबसे खतरनाक कुत्ता है इनकी हाइट 50 सेंटीमीटर और ओर ओजन 30 किलो के आसपास होता है अमेरिका युके साहित कई सारे देशों में फीट बूल को बैन कर दिया गया है इस परजात के कुत्ते सक्तिसाली तो होते ही हैं लेकिन साथ ही बहुत तेजी से काटने में माहिर भी होते हैं इस कुत्ते की होजास से अमेरिका में अब तक 50 लोगों की जान जा चुकी है सफेद कलर के युकुत्ता देखने में तो बहुत ही प्यारा और मासुम किसम का लगता है लेकिन यह परजाती सबसे खतरनाक परजातियों में से एक है इस कुत्ते का इस्तमाल डाक फाइटिंग में होता है इस परजात के कुत्ते सिकारी किसम के होते हैं उनके इस आक्रमक सभाग के कारण इने कई देशों में पटिबंध लगा दिया गया है अगर आप कहीं भी डोबर मैन के आस पास घूमते हो तो आपको अपनी सुरच्छा के धिया रखना चाहिए क्योंकि जर्मन सेफ़ट की तरह डोबर मैन भी अपने माली के परिती बहुत ही अफादार होते हैं और उन पर खत्रा मौसूस होने पर हमला कर देते हैं या सरीर से काभी मजबूत होते हैं इस कुत्या की हाइट 42 cm होती है और वोजन 45 kg के करीब होता है तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट बाक्स में जरूर बताएं और वीडियो जड़ा सीब अच्छा लगा हो नो तो लाइक कर देना यार और हाँ चैनल की सस्क्राइब कर देना कि मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहता हूं